Hello guys, welcome to my YouTube channel that is Rohini classes. आज मैं आप सभी लोगों को जैसा इमेज में शो हो रहा है ब्लू व्हेल के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगी। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, ब्लू या नीली व्हेल दुनिया की सबसे बड़ी प्रजातियों में से एक है। इनकी उत्पत्ति पाँच करोड़ साल पहले हुई मानी जाती है। यह तीस मीटर तक लंबी और 180 टन तक वजनी हो सकती है। नेक्स्ट है, क्या आप जानते हैं कि एक ब्लू व्हेल की जीभ एक अफ्रीकी वन हाथी के बराबर होती है और इनका दिल कम से कम एक गोल्फ गाड़ी के आकार का होता है। इनके दिल की धड़कनों को दो मील दूर से सुना जा सकता है। नेक्स्ट है, सबसे हैरानी वाली बात यह है कि कोई भी व्हेल पानी में सांस नहीं ले सकती। इनके सर पर एक छेद होता है जिनकी सहायता से ये सांस ले पाती हैं। जब पानी से निकलकर गोता लगाती हैं तब वह छेद की मदद से सांस लेती हैं। ब्लू व्हेल अपना सांस 35 मिनट से लेकर दो घंटे तक रोक सकती हैं। नेक्स्ट है, ब्लू व्हेल जब बच्चे को जन्म देती हैं तो उस वक्त इन, उनका बच्चा लगभग 2.5 टन वजनी होता है। प्रति घंटे आठ पाउंड उनके वजन में वृद्धि होती है और प्रतिदिन डेढ़ इंच की दर से बढ़ता है। नेक्स्ट है, सबसे अनोखी बात यह है कि ब्लू व्हेल नब्बे दिन तक बिना सोए रह सकती हैं। सोते वक्त उनका दिमाग आधा जागता रहता है और आधा सोया रहता है। नेक्स्ट है, ब्लू व्हेल का जीवन काल सत्तर से नब्बे वर्ष का होता है। नेक्स्ट, ब्लू व्हेल दुनिया में सबसे सशक्त जानवर हैं। वे एक दूसरे की आवाज़ एक हज़ार मील दूर तक सुन सकते हैं। नेक्स्ट है, ब्लू व्हेल की गर्दन काफ़ी लचीली होती है जो कि तैरते वक्त गोल घूम सकती है। इनकी पूंछ के अंत में दो सिर होते हैं जो उन्हें तैरने में सहायता करते हैं। यह छियालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकती है। नेक्स्ट है, ब्लू व्हेल एकांत प्राणी है। अन्य व्हेलों के विपरीत ब्लू व्हेल समूह के बजाय खुद अकेले या फिर जोड़े में यात्रा करती हैं। सेंट्रल कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में दुनिया में ब्लू व्हेल का सबसे बड़ा केंद्र है। वहाँ लगभग 2000 व्हेल पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, ब्लू व्हेल के दिल का वजन 600 किलोग्राम तक होता है और वह एक मिनट में सिर्फ नौ बार ही धड़कता है। तो गाइज़ ये रहे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट जो कि रिलेटेड थे ब्लू व्हेल से। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही गाइस, कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you guys.